ऐलो गुड मॉर्ण गाइज वेलकोम टू आइए नियू वीडियो और आज यहां पूरा एक Dन हो गया और जूब सूह का वियू है और अभी टाइम हो गया साड़े आठ क्योंकि मेरे नीद अभी खुली रात को बहुत जादा थक गया था तो यहां का विव कुछ इस तरह का है और संजेजी कैसी रही बहुत बहुत ही बुरी तरिके से थक चुक है मतलब कमर तो पूरी तूट गई है और आप देख सकते हैं ह आपको दिखाना चाहμεंगा यह जो परे सामने नाला तो नाले से पानी लाना पड़ता है फिर इधर से और यहां थे टिया था रात को आज का भी हमारा साइद यहां शाइद यह Olager low journey नहांवारा चाहिद यह नहीं गलते हैं थो रहम वर रहाई जा बहुत के जलते हैं पहले सबसे पहले रभी के वास तो यहां हम पहुंचुगे रभी के बास रभी कहां से लाया वानी बहुत दूर से लाया मतलब बीच एकर मिंट तो लग गया इधर से उद्राने के लिए क्या बात है अब देखिए यहां आप देख सकते हैं दो वाल्टी स्वारी दो कैनिया है तो अभी पानी से हम यहां परे क्या मनाएंगे इसका अब तो देखिए प्रांठे बनेंगे अभी तो पानी कि यहां बहुत बड़ी दिक्कत है तो यहां से आगे से मैं आपको सेव केपेड है यहां इतनी हाइट में भी सेव होते हैं वाँ सेव किती है और यहां नाला हम आगे चलते हैं आगे दिखाने की कुशिश करेंगे तो गाइज हम बहाद जा रहे थे लेकिन उन तक हमारे आवाज नहीं पहुंच पा रही है तो वह काफी दूर है तो कम से कम 20 मिन्ट जाने और 20 मिन्ट आने में लग जाएंगे तो इसलिए हम आगे का प्रोग्राम कैंसल करते हैं अपनी कुटिया की तरह यह उपर हमारी कुट तो गाइज यह एक यूनिक चीज है सराज वैली की जो हाइट में पाई जाती है जो यह मदमख्य लिए आप यह एक मदमख्य के लिए बनाया होता है जिसमें आप जो शैद हमारे लगबर अगरस्त के बाद हम निखा सकते इसको तो यह बड़ी मत अशोदी के रूप में व बहुत कम पाई जाती है फ्रेंड्स है हमारा breakfast बनने के लिए थ्यार है यहां हमारे यह दिखिए Quk Sahb breakfast बना रहे है प्राजी सर क्या वना रहे आप यह तो भाई अब सलाद बना रहा है यह देख सकते आप यह हमारे बोटी जी है प्राजी यह यह परस्टमोल यार मेरे नास्तिर में बहुत दर्द हो रही है तो एमपर्जेंसरी के लिए यही मैं खा रहा हूं अभी तो यह तो परस्टमोल से चलाना पड़ेगा काम देखते हैं कितनी देरे में सर करती हैं तो यह गाइस हम यह हमारे यह आठा गुंद रहे हैं इसको आप जानते होगे बलिवांती से तो यह देखिए आठा गुंद रहे हैं तो हमने आठा गुंदने के लिए सिर्फ इस एक्यू चुना है आप देख सकते इनके मसल्स को तो कारण नहीं है कि कोई भी आसी जो ऐखिए मैं इस उन्च घ्यूधंस से और तो यह दोसतों यह आठा अमारा त्यारएं जोकी बड़ी कड़ए मुश्कत के साथ हमारे एकुपकुले में बना है कि तो यह त्यार ओ ठुका हम थोड़ी में बना यहलों थोड़ी देर में बनाएंगे प्रांश राण सेंस चिह तो गाइस यह हमारे प्राठे बन रहे हैं जो आलू है और देसी घी में मतलब की क्या एक है अब मेरे मुह मतलब पहले से पाणी आ गया है तो आप देख सकते किस तरह यह बना जो फाइनल याँ पानी गरम नहाने के लिए क्यूंकि दम रुपे थे वहाँ पानी की बहुत प्रव्लम मतलब तो लोग तो यहां भी पानी गरम हो रहा हम लोग बचे थे 4-5 लोग जो अब नहींगे यहां पर बाखी लोग यहां देख सकते अपने अपने साब से क्रिकिट है कई अभी बैठे हुए अभी मैच स्टार्ट नहीं हुआ है तो अभी देखते हैं पर बहुत मज़ा रहा है यहां ऐसे नाने में बहुत मज़ाएगा तो यह हमारे बर्डे बॉय है बेचारे सुबह से लगे हुए काम करने इनका हम अभी करे बहुत मतलब कि चूर चूर हो गए है तो इन्होंने घर से लाया है नियर्वाय है कुछ शौप के लिए यहां शौप की बवस्ता भी नहीं है गाइस देखिए आज दो किलिमेटर सकते हैं हम आ रहा है दो तीम मारे मामुझा दूर यहां है कुछ फिर देखते हैं प्रोग् देखते के लिए प्रिशाद जो कि इनके बड़े भाही नोंने लाया है तो उसको भी हम चड़ाएंगे अभी ज़े नहां दोके तो रभी फिर भाई साब आज हम दूसरी बार मतलब दूसरी बार ना रहे ऐसे जगह में समस्य पानी किसमें दूग्री में तो पानी किसमस्य हुए और यह हम लोग एक टीम के मेंबर हैं और आज का हमारा प्लान रहेगा कि कल हमने 500 जीते थे तो आज भी हम ऐसी कोशिश करेंगी देखते कि क्या होता है आज थोड़े आसपास के लोकल भी आ रहे है तो देखते कैसे क्या बनेगा